फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। ढाई सौ ग्राम मैंने मेथी ली थी, आधा किलो मैंने पालक ली थी। मेथी को भी मैंने बहुत अच्छे से साफ़ करके बीन के कम से कम तीन चार बार पानी से वॉश कर लिया था। ऐसे ही मैंने पालक को भी बीन के साफ़ करके कम से कम तीन चार बार पानी से उसको भी अच्छे से वॉश कर लिया। देखिए, मैं पालक की आपको पत्तियाँ चेक करा देती हूँ। इस तरीके की पालक जो होती है उसकी बहुत अच्छी सी टेस्टी सब्जी बनती है और ऐसे ही छोटी मेथी की भी सब्जी बहुत अच्छी सी बनती है। अब मैं थोड़ी थोड़ी मेथी लेती जाऊंगी और एक बड़े बर्तन में छुरी की सहायता से कट करती जाऊंगी। बारीक मेथी कट करने से साग बहुत अच्छा बनता है। देखिए, ऐसे बारीक कट के मैंने तैयार कर लिया है। मेथी मेरी कट के तैयार हो गई। अब हम अपनी पालक कट कर लेते हैं। ऐसे ही मैंने मुट्ठी बनाकर हाथ में रख के अपनी पालक को भी पतला पतला यानी कि बारीक बिल्कुल कट के तैयार कर लिया। सारी पालक कट के मेरी तैयार हो जाएगी ऐसे ही। बारीक पालक कटने से साग भी अच्छा बनता है। देखिए, पालक कट के मेरी तैयार हो गई है। देखिए, पालक भी मैंने काट ली है। अब मैंने आलू लिए थे, इनको पहले से धुल के तैयार करा था। अब इनको छील लेंगे। इस समय के जो आलू के छिक्कल होते हैं बहुत बारीक होते हैं, आसानी से उतर जाते हैं। आलू को ऐसे ही छील के तैयार कर लिया। अब इसके देखिए मैं कम से कम आठ पीसीस में कट कर लूँगी। देखिए, ऐसे ही मैं एक आलू और काट के दिखा देती हूँ। साग में इस तरीके के आलू कटे हुए बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए, ऐसे ही मैंने एक आलू के आठ पीसीस करके तैयार कर लिए। आलू भी मेरे कट के तैयार हो गए हैं। इधर मैंने हरी मिर्च को धुल के तैयार रखा था, इनको भी मैं बारीक कट कर लूँगी। बिल्कुल छुरी की सहायता से हरी मिर्च भी मेरी कट गई है। देखिए, मेथी, पालक, आलू मेरा कट के बिल्कुल तैयार हो गया। इधर मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी थी। अब कढ़ाई में अपने साग को अच्छे से डाल देंगे। देखिए, मेथी पालक का साग मैंने डाल दिया, ऊपर से मैं आलू डाल दूंगी। आलू को मैंने कम से कम कट करने के बाद तीन चार बार अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हरी मिर्च डाल दूंगी, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, कम से कम आधी कटोरी पानी डाल डाल देंगे और लिड लगा के कम से कम इसको पंद्रह बीस मिनट तक पका लेंगे। बीच बीच में इसको चेक करते रहेंगे। अब हम अपने साग को चेक कर लेते हैं। साग ने देखिए कितना पानी छोड़ दिया है। अब इसको अच्छे से उलटते पलटते अच्छे से चला देंगे। अभी हमारे साग के आलू भी नहीं गले हैं। देखिए, इस तरीके से हम साग को अच्छे से चला देंगे। अपनी लिड लगा देंगे, फिर साग को अच्छे से पका लेंगे।
उलटते पलटते मैंने साग को बहुत अच्छे से चला दिया है, आलू भी अच्छे से गल गए हैं। अब हम चावल का आटा लेंगे। ये मैंने चावल का आटा लिया है कम से कम दो तीन चम्मच। अब इसका उरेल लगा देंगे। चावल का उरेल लगाने से पानी और साग अलग अलग नहीं रहता है, बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाता है। ऊपर से चावल का आटा डालते जाएँगे और धीरे धीरे कशली से चलाते जाएँगे। इससे साग में एक चिकनापन आ जाएगा, साग हमारा चिकना चिकना हो जाएगा और पानी साग से बिल्कुल अलग नहीं रहेगा। ऐसे ही हम अच्छे से चलाते जाएँगे। देखिए, कशली की सहायता से अच्छे से चलाते जाएँगे, चिकना चिकना कर लेंगे। देखिए, कितना अच्छा सा साग बन के मेरा तैयार हो गया। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल लगा देंगे एक बड़ी चम्मच। तेल को अच्छे से होने देंगे। और इधर मैंने बारीक बारीक लहसुन कट करके रखा था, लंबे आकार का कम से कम आठ दस कलियाँ लहसुन को भी डाल देंगे। सूखी मिर्च को डाल देंगे छोटी करके और हींग को डाल देंगे। तड़कन मेरा बहुत अच्छे से जब हो गया तब मैंने ऊपर से साग डाल दिया और साग को उलटते पलटते बहुत अच्छे से बना लेंगे। इस तरीके का साग इस समय बहुत अच्छा लगता है। मेथी पालक का साग बहुत हेल्दी होता है और इस समय ठंडों में साग बहुत पसंद आता है सभी को। देखिए, इस तरीके से साग बन के मेरा तैयार हो गया है। आप भी इस तरीके का साग ज़रूर बनाइएगा। अब हम तवा रख लेते हैं। इधर मैंने अपने आटे का डो लगा के तैयार रखा था। अब इसके पेड़े बना लेंगे। आटे को डस्ट करके मैंने छोटी छोटी लोइयाँ बना ली हैं। अब इसको रोटी बे, इसकी रोटी बेल लेंगे। रोटी बेल के मैंने तैयार कर ली है। अब इसको तवे पे डाल देंगे। तवा हमारा अच्छे से हो चुका है। रोटी को पलट दिया है। अब अपनी दूसरी रोटी डाल देंगे और इस रोटी को अच्छे से सेक लेंगे। ऐसे ही हम अपनी सारी रोटियाँ तैयार कर लेंगे। इस तरीके का सिंपल lunch मैंने आज बना के तैयार किया है। अगर आज आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी कोई वीडियो भी पड़े आपके पास नोटिफिकेशन जा सके। ऐसे मैंने सारी रोटियाँ बना ली थी। देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी फूली फूली रोटियाँ बनके मेरी तैयार हो गई है। रोटियाँ भी बन गई थी। देखिए रोटियाँ बनके तैयार हो गई और इस कुकर में मैंने दो ग्लास चावल धुल के दो ग्लास पानी लगा दिया इस कुकर कुकर में। अब इसकी लिड लगा देंगे और गैस पे इसको चढ़ा देंगे और दो विसल आने तक इसको पका लेंगे।
दो बिसल आ गई हैं। चावल हमारे बन के तैयार हो गए हैं। अब हम अच्छी सी एक चटनी बना लेते हैं। हरा धनिया मैंने धुल के तैयार रखा था, उसमें हरा धनिया, हरी मिर्च, टमाटर और नमक मिक्सी जार में डाल के इसकी अच्छी सी चटनी बना ली। अब हम अपने हस्बैंड का lunch लगा लेते हैं। एक टिफ़िन में मैं साग को लगा दूँगी, मेरे यहाँ साग सबको पसंद है। अब रोटियाँ लगा देंगे, चावल परस देंगे हम अपने, एक टिफ़िन में चावल लगा देंगे, खीरे की सलाद और जो यम्मी यम्मी मैंने चटनी बना के रखी थी उस चटनी को लगा देंगे। इस तरीके का lunch तैयार है। अगर आज आपको मेरा Lunchbox पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप इसको बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कैसा बना है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर क्या आप भी बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कैसा बना है। thanks for watching. फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Bye, take care. Lunch मेरा तैयार है। अब मैं जाती हूँ हस्बैंड को देने के लिए। Bye bye, take care, thanks for watching.